Hello everyone, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So आज के video में हम एक और न्यू recruitment notification 2024 को कवर करेंगे। न्यू नोटिफिकेशन है, आज ही इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं। ट्वेंटी फर्स्ट से, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च से इसके नोटिफिकेशन, जो एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो रहे हैं। एंड ये जो भर्ती आपकी रहेगी ये परमानेंट भर्ती रहेगी, स्थायी भर्ती है, कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस भर्ती नहीं है। अगर आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो स्थायी भर्ती आपकी हो जाएगी। एंड सैलरी आप यहाँ पर देख रहे हैं, अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो सैलरी आपको यहाँ पर अच्छी खासी देखने को मिल रही है। पिचासी हज़ार आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी है, जो इनिशियल सैलरी आपकी रहेगी, आपकी ज्वाइनिंग पर जो आपकी फर्स्ट सैलरी आपको यहाँ पर मिलेगी वो पिचासी हज़ार पर मंथ आपको यहाँ पर दी जाएगी। अच्छी खासी पोस्ट है यहाँ एंड ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। क्वालिफिकेशन की बात करें तो मैंने मेंशन किया हुआ है, graduation and post graduation master degree, ये दो कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज हैं। टेंथ एंड ट्वेल्थ पास के लिए वैकेंसी नहीं है, graduate and post graduate candidate के लिए वैकेंसी है एंड फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है, कोई भी एक्सपीरियंस वगैरह रिक्वायर्ड नहीं रहेगा। अगर आप फ्रेशर हैं तो आप भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट सॉरी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की वैकेंसी है ये, तो अच्छी पोस्ट है, सैलरी अच्छी है, ऑल इंडिया से एलिजिबल है। सारी इंफॉर्मेशन आपको इस video में दूंगी इस वैकेंसी के बारे में। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस वैकेंसी के लिए तो बने रहिए video में एंड स्किप मत कीजिएगा। सारी इंफॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन के थ्रू क्लियर करूंगी। अगर फिर भी आपके कोई क्वेश्चन रहते हैं आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए इसका नोटिफिकेशन देखेंगे। सो, यहाँ पर आप ये नोटिफिकेशन देख रहे हैं, ये जो वैकेंसी जिसके बारे में आज हम video में बात कर रहे हैं और इस जानेंगे आप सभी इसके लिए, क्योंकि सैलरी काफ़ी अच्छी है, पोस्ट अच्छी है। तो ये जो डिपार्टमेंट है जहाँ पर आपकी जॉब रहेगी, जिस डिपार्टमेंट में, ये आप देख रहे हैं the Oriental insurance company limited, ये इंश्योरेंस कंपनी है और यहाँ पर आप देखेंगे ये पूर्णतः भारत सरकार के स्वामित्व वाली साधारण बीमा कंपनी है। सो ये एक तरह से govrt job है आपकी एंड ओपन मार्केट से स्केल वन के सौ अधिकारियों की भर्ती यहाँ पर की जा रही है। Open market means direct recruitment है यहाँ पर। टोटल वैकेंसी आपकी हंड्रेड रहेंगी, ऑफिसर रैंक की पोस्ट है, ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं। इस यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट डेट्स देखेंगे तो 21 मार्च से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं, मींस आज से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं एंड ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 2024 तक, 12 अप्रैल 2024 तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका एग्जामिनेशन होगा और ये जो एग्जामिनेशन है आपका ऑनलाइन होगा एंड ये मई और जून, ये टेंटेटिव है, मई या जून में आपका एग्जाम हो सकता है। इसका सिलेक्शन प्रोसीजर अभी हम डिटेल में देखेंगे।
ओके, सो केवल आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है, ऑफलाइन आप अप्लाई नहीं करेंगे। टोटल vacancy आप सब्जेक्ट वाइज देखेंगे। लेखा के लिए vacancy है, बीमा के लिए है, इंजीनियर के लिए, इंजीनियर IT के लिए, चिकित्सा अधिकारी यानी मेडिकल ऑफिसर के लिए एंड लॉ यानी विधि के लिए। टोटल 100 vacancy है। कैटेगरीज वाइज आप यहाँ पर देख लेंगे। एंड जो एज रिलैक्सेशन वगैरह रहेगा, रिजर्व कैटेगरीज को जो रिलैक्सेशन दिया जाएगा, रिजर्वेशन दिया जाएगा, वो गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली रहेगा। एंड यहाँ पर बताया गया है कि अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो आपकी जो जॉब लोकेशन है वो ऑल इंडिया में कहीं भी आपका ट्रांसफ़र किया जा सकता है। सो, अगर आप सेटिस्फाई हैं या आपको लगता है आप कंफर्टेबल हैं ऑल इंडिया में कहीं भी, जहाँ भी इनके ऑफिसेज होंगे, ब्रांचेज होंगी, वहाँ पर जॉब करने के लिए, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। प्रोबेशन पीरियड आप देख रहे हैं, यहाँ पर अगर आपका सिलेक्शन होता है, कोई भी स्थायी भर्ती या परमानेंट भर्ती होती है उसमें पहले प्रोबेशन पीरियड रहता है और ये जो प्रोबेशन पीरियड रहेगा ये आपका वन ईयर का, देखिए यहाँ पर एक साल का आपका प्रोबेशन पीरियड रहेगा। कोई भी सरकारी भर्ती हो पहले प्रोबेशन पीरियड रहता है, वो आप कंप्लीट करते हैं, उसके बाद स्थायी भर्ती होती है। तो यहाँ पर वन ईयर का प्रोबेशन पीरियड है। अगर हो सका तो ये अगले छः महीने के लिए प्रोबेशन पीरियड बढ़ाया जा सकता है अगर आपके काम से सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है। उसके बाद भी अगर नहीं मिलता है तो नेक्स्ट सिक्स मंथ के लिए बढ़ाया जा सकता है। इस तरह से यहाँ पर वन ईयर तक और भी एक्सटेंड कर सकते हैं, maximum two year probation period कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपके काम से सेटिस्फेक्शन मिलता है, सेटिस्फाई होते हैं, then आपको परमानेंट किया जाएगा। अदरवाइज आप जानते ही हैं अगर प्रोबेशन पीरियड आप कंप्लीट नहीं करते हैं तो आपकी भर्ती निरस्त की जाती है। लेकिन ऐसे कभी होता नहीं है, हमेशा ये प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट करके भर्ती स्थायी हो जाती है। यहाँ पर देखिए जब प्रोबेशन पीरियड होगा तो प्रोबेशन पीरियड के दौरान अधिकारियों को जो आपकी भर्ती अगर होती है तो इंश्योरेंस इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा एक एग्जामिनेशन आपका लिया जाएगा, लाइसेंशिएट एग्जामिनेशन ये लिया जाएगा। ये एग्जाम आपको क्लियर करना होगा, पास करना होगा, उसके बाद यहाँ पर आपका स्थायीकरण कर दिया जाएगा। अगर ये एग्जाम आप पास नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर आपका स्थायीकरण नहीं होगा। सो प्रोबेशन पीरियड में आपका एक एग्जाम होगा। गारंटी बॉन्ड भी यहाँ पर आपको देना होगा। देखिए यहाँ पर दिया गया है मिनिमम फोर ईयर का एंड यहाँ पर आपका वन वर्ष के लिए सकल वेतन के बराबर भुगतान करना होगा, ठीक है। सो यहाँ पर गारंटी बॉन्ड रहेगा चालीस हजार। यहाँ पर आप देख रहे हैं आंशिक परिवीक्षा अवधि के दौरान कंपनी से त्यागपत्र देने वाले जो कैंडिडेट होंगे उनका चालीस हजार रुपये आंशिक राशि का भुगतान करना होगा। सैलरी आप देख रहे हैं पिचासी हजार पर मंथ यहाँ पर आपको सैलरी दी जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी 31 दिसंबर 2023 तक आपकी कंप्लीट होना चाहिए, जो भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है, क्योंकि अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज vacancy है तो रिलेटेड सब्जेक्ट से ही आपका ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है। और ये आपका 31 दिसंबर 2023 तक आप पास आउट होना चाहिए। अपेयरिंग स्टूडेंट के लिए इसमें vacancy नहीं है। तो क्वालिफिकेशन अभी हम ये चार्ट ये नीचे दिया गया है, आप यहाँ पर देखेंगे।
परसेंटेज वगैरह भी बताई गई है। जनरल कैंडिडेट के लिए 60 है और रिजर्व कैटेगरीज के लिए 55% के साथ आपका जो भी क्वालिफिकेशन है वो होनी चाहिए। जैसे लेखा के लिए अगर आप करते हैं तो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपने यहाँ पर बीकॉम, बीकॉम स्टूडेंट के लिए vacancy है। अगर आप अनरिजर्व कैंडिडेट हैं तो 60% होना चाहिए मिनिमम बीकॉम में, और अगर आप रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं तो 55% आपका बीकॉम में होना चाहिए। इसके बाद अगर आपने बीकॉम या फिर आपने मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से एमबीए फाइनेंस किया हो या आईसीएसी यानी चार्टेड अकाउंटेंट आपने कोर्स किया है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट का किया है, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अगर आपने साइंस में, एक्चुरियल साइंस में अगर आपने लिया है, सांख्यिकी में, गणित में ग्रेजुएशन किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ये बीमांकिक के लिए है, वाणिज्य वगैरह, गणित वगैरह। इसके अलावा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से सांख्यिकी, गणित, एक्चुरियल साइंस में या अन्य किसी क्वांटिटेटिव डिसिप्लिन में स्नातकोत्तर डिग्री अगर आपके पास है तो आप एलिजिबल हैं। तो यहाँ पर सभी पोस्ट के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रखी गई है। बीई बीटेक वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं, एमटेक वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा IT में है यहाँ पर एमसीए, एमसीए वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं। इंजीनियर्स में जो vacancy है, automobile, mechanical, electrical, civil, chemical, industrial instrumentation engineering BE BTech किया हुआ हो तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। इसके अलावा मेडिकल में देखें तो इसमें एमबीबीएस और बीडीएस कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, बाकी अदर भी यहाँ पर ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। विधि में देखें तो आपने यहाँ पर विधि में स्नातक यानी लॉ में किया हुआ है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। सो इनमें से अगर आपके पास ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन रिलेटेड सब्जेक्ट से अगर आपने किया हुआ है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपकी जो एज रहेगी मिनिमम 21 और मैक्सिमम 30 है अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए। ये अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को देखिए यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है, जैसा कि सभी गवर्नमेंट वैकेंसीज में भर्ती में दिया जाता है, सेम वही एज रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका प्री एग्जाम होगा, मेंस एग्जाम होगा। प्री एग्जाम आपका 100 मार्क्स का 100 एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चंस रहेंगे, थ्री पार्ट्स में रहेंगे, जिसमें आपका इंग्लिश लैंग्वेज से क्वेश्चन आएगा, reasoning से आएगा और मात्रात्मक योग्यता रहेगी। एमसीक्यूज टाइप रहेंगे सारे, टोटल 100 क्वेश्चन रहेंगे। ओके, एंड यहाँ पर 60 मिनट यानी एक घंटे की टाइमिंग है। हिंदी इंग्लिश जो भी आपका मीडियम हो उसमें आप आंसर दे सकते हैं, अपना सॉल्व कर सकते हैं एग्जाम। इसके बाद 20 गुना कैंडिडेट प्री एग्जामिनेशन में जो क्वालिफाई कर लेंगे उनको मेंस के लिए 20 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा और जो मेंस एग्जाम होगा वो आपका 200 मार्क्स का रहेगा, एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चंस रहेंगे। ये परीक्षा कंप्यूटर पर टाइप करके देनी होगी, ठीक है। सो ऑनलाइन आपका ये एग्जाम होगा, एमसीक्यूज टाइप रहेगा। इसमें आप देखिए सब्जेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं और आपका सब्जेक्ट रहेगा जो भी सब्जेक्ट आपने अपना ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में किया है वो। मीडियम अगेन हिंदी इंग्लिश जो भी आपका है वही सभी से 40-40 क्वेश्चन है, 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के रहेंगे।
इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हम देखें तो दोनों परीक्षाओं पर गलत उत्तरों के लिए दंड यानी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहेगी, सो आंसर आपको केयरफुली देना होगा। जब आप मेंस क्लियर कर लेंगे तो इसमें आपका जो थर्ड स्टेज होगी वो आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा, ये आपका सबसे लास्ट स्टेज होगा। ओके, देन इसके बाद आपकी मेंस और जो इंटरव्यू है इसके बेस पर एग्जामिनेशन सेंटर देखिए, आपकी प्री एग्जामिनेशन के सेंटर ऑल इंडिया में आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएंगे, आपको आपके स्टेट में एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएगा। देखिए जैसे अगर आप एमपी से हैं तो भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, इसी तरह से अदर स्टेट के लिए भी दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश से हैं तो लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ठीक है, छत्तीसगढ़ से हैं तो छत्तीसगढ़, बिहार, सभी जगह दिए गए हैं। मेंस एग्जामिनेशन के भी सेंटर आप यहाँ पर देख रहे हैं। मेंस एग्जामिनेशन के आपके कहाँ कहाँ पर होंगे, छत्तीसगढ़ में रायपुर होगा, आसाम, चंडीगढ़, सभी के स्टेट्स के जो कैपिटल्स हैं वहाँ पर आपका मेंस एग्जामिनेशन रहेगा। प्री के लिए तीन से चार या पाँच ऑप्शन आपको मिल जाएंगे आपके स्टेट में, लेकिन मेंस के लिए सिर्फ जो राजधानी है वहाँ पर आपका एग्जाम होगा। ठीक है, सो इसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। इसकी ऑफिशियल साइट आप देख रहे हैं oriental insurance, एक minute, oriental insurance dot O R G dot in, इस पर जाकर के आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छी पोस्ट है, अच्छी वैकेंसी है, सैलरी अच्छी मिल रही है। ऑल इंडिया में आपको जॉब अगर आप कर सकते हैं, क्योंकि ट्रांसफ़र आपको ऑल इंडिया में कहीं भी किया जा सकता है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस और देखेंगे हम, एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर आपकी इकतीस मार्च से बारह अप्रैल तक ही आपको फीस भी पे करनी है और अप्लाई भी करना है। इसमें अनुसूचित जाति, जनजाति, पीडब्ल्यूडी एंड oicl confirmed जो कर्मचारी हैं उनके लिए ढाई सौ रुपये प्लस जीएसटी चार्ज रहेगा एंड बाकी जो कैंडिडेट रहेंगे उनके लिए एक हज़ार रुपये प्लस जीएसटी रहेगा। सो, यहाँ पर अगर आप इंटरेस्टेड हो एक बार आप भी इसका नोटिफिकेशन केयरफुली रीड आउट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.